पाकिस्तान को बेचे गए जे 10 फाइटर एक क्राफ्ट के बारें बात करेंगे रिपोर्ट्स की माने तो पाकिस्तान ने 25 जे 10 सी इफाइटर एक क्राफ्ट चाइना से खरीदे हैं जे 10 फाइटर एक क्राफ्ट एक मीडियम वेट सिंगल इंजर मल्टी रोल कॉमबेट एक क्राफ्ट है जो की आल वैदर आपरेशन्स कर सकता है जो पाकिस्तान ने वेरियंट ख्रीदा है वो इसका एक्सपोर्ट वेरियंट है Export Variant वो Variant होता है जो Parent Country दोरा यूज किया जाने वाले एक्राफ्ट से कम Capable होता है इसे खास तोर पर डाउन ग्रेड किया जाता है ताकि इस एक्राफ्ट को बेचा जा सके ऐसे एक्सपोर्ट को Monkey Model एक्सपोर्ट का नाम भी दिया जाता है जैसा की हाल ही में रशिया दोरा उनकी एसकंदर मिसाइल के साथ देखा गया है ऐसा बताया गया है कि जो मिसाइल्स रशिया ने दूसरे देशों को बेची हैं उनमें कम Capability थी और जो Capability अभी यूकरेन में इसकंदर मिसाइल की देखी गई है वो काफी यूनीक है और इससे रशिया की और ज़दा Capability का पता चलता है कि हम उनके Weapons को उनके Export Variant से जज़ नहीं कर सकते लेकिन फिर भी यहाँ पर यह कहना गलत होगा कि जो पाकिस्तान ने Variant खरीदा है वो कम Capable है पाकिस्तान का ये A-Craft काफी Capable है और इसको लेकर भारत को स्टर करेना चाहिए पाकिस्तान ने ये A-Craft हमारे राफेल A-Craft को काउंटर करने के लिए खरीदा है और ऐसी possibility है कि पाकिस्तान और ज़्यादा इन A-Craft के order दे सकता है अभी उनकी जो economic condition है उनको लेकर तो ऐसा लगता है कि वो ऐसे हालात में नहीं है कि वो इनको और जला खरीद सके लेकिन अगर वो भारत को काउंटर करना चाहते हैं और राफेल को काउंटर करना चाहते हैं तो उने और ऐसे A-Craft खरीने होंगे जो कि चाइना उन्हें लोन पर भी दे सकता है तो चलिए इन A-Craft के बारे में इन जाइनिस J-10 के बारे में डिटेल में जानते हैं इस वीडियो के अगले पार्ट में हमने इस fighter A-Craft के बारे में डिटेल में बात की है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम चीन के J-10 fighter jet के बारे में बात करेंगे J-10 चीन का एक होम ग्रोन लड़ा को विमान है आप इसे चीन की वायो सेना की बैकबोन की तरह समझ सकते हैं अभी तक चीन ने 500 के करीब J-10 fighter jet बना लिये हैं और अगर भारत के साथ जंग होती है तो चीन ये fighter jet हमारे खिलाफ बेजेगा इसलिए इसकी capability को जाना जरूरी है ये चीन का एक सिंगल इंजन लाइट वेट fighter jet है इसका डेल्टा विंग डिजाइन है जिसमें कनार्स का इस्तिमाल किया गया है इसे चैंग डू एक क्राफ्ट कॉर्परेशन ने बनाया है जेट अंचीन का पहला ऐसा विमान है जिसके बारे में चीन ये दावा करता है कि य लेकिन इस दावे को भी दुनिया शक की निगाह से देखती है इस fighter jet के बारे में दावे हैं कि ये इसराइली लावी प्रजेक्ट की एक कॉपी है यहाँ पर हम आपको ये बता दें कि इसराइल ने लावी प्रजेक्ट को बंद करकर इसके plans चीन को बेश दिये थे लेकिन च खैर आप चीन के दावों के बारे में तो जानते ही हैं चो चलिए और देर ना करते हुए इस fighter jet के बारे में जानते हैं आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि इस fighter jet के तीन variants है जे 10 A, जे 10 B और जे 10 C जे 10 A variant इसका सबसे basic variant है और जो जे 10 B variant है वो जे 10 A variant का एक upgraded variant है और एक variant thrust vectoring nozzles के साथ भी दिखाया गया था लेकिन वो cable testing के लिए इस्तिमाल किया जा रहा था तो चलिए भी इसके कुछ basic specifications के बारे में जानते हैं ये aircraft एक single engine aircraft है इसकी length 16.43 मीटर की है और इसका wing span 9.75 मीटर का है इसकी height 5.43 मीटर की है और wing area 33 मीटर स्केर का है इसका empty weight 9,750 किल किलोग्राम है और इसका gross weight 12,400 किलोग्राम है इसका maximum take off weight 19,277 किलोग्राम है इसमें एक Russian engine का इस्तिमाल किया जाता है इसमें सेर्चन AL-31FN after burning turbofan engine का इस्तिमाल किया जाता है जो कि 79.43 KN का dry thrust generate करता है और 125 KN का after burner के साथ wet thrust generate करता है इसके बाद ऐसी reports साइं थे कि इस aircraft में चाइ ना दवरा बनाया गया WS-10A engine लगाया गया है लेकिन उसके बारे में ऐसी report थी कि ये engine इतना अच्छा नहीं था जिसके बाद इस aircraft में इस engine को इस इस aircraft की performance के बारे में अगर हम बात करें तो इसकी total range 3,200 km की है और इसकी combat range 1,250 km की है इसकी maximum speed Mach 2.2 की बताई जाती है और इसकी maximum service ceiling 18,000 meter की बताई जाती है इसके thrust to weight ratio की अगर हम बात करें तो इसके Russian engine AL31F engine के साथ इसकी thrust to weight ratio 1.15 है और जो Chinese engine है उसके साथ इसकी thrust to weight ratio 1.16 है तो चलिए अगर भी इसके engine के बारे में detail में बात करते हैं जो J10A variant है उसे एक single Russian section AL31FN turbofan engine के साथ पावर किया जाता है जिसके thrust के बारे में हम आपको पहले ही बता चुके हैं ये Russia के square 27 aircraft में इस्तिमाल किया जाने वाले AL31F engine का एक variant है इसे एक शोटे J10 fighter aircraft में फिट करने के लिए फिर से design किया गया है इसके कुछ engine parts को move किया गया है और इसे एक शोटे engine bay में फिट करने के लिए re-design किया गया है J10 fighter aircraft को एक Chinese WS10 टाइ हांग turbofan engine से पावर किया जाना था लेकिन कुछ difficulties के कारण इस engine को इसे craft में इस्तिमाल नहीं किया जा सका है जो Russian engine है उसके बारे में ऐसा बताया जा रहा है कि इसकी जो service life है वो 2250 hours की है जो कि बाकी engines के मुकाबले में काफी कम बतायी जा रही है और इसके साथ ही इसे craft में एक WS10 thrust vector control engine का भी इस्तिमाल किया गया है इसमें लगाये जाने Chinese engine WS के बारे में अगर हम बात करते हैं तो इस engine के बारे में ऐसी जानकारी दी गई है कि इसका maximum thrust 120 KN से लेकर 114 KN तक का है जाने कि इसके बारे में जानकारी release नहीं की गई है इसी कारण से इसके thrust value के उपर अंधाजा ही लगाया गया है इसका यो thrust weight ratio है वो 7.5 का है तो चलिए अभी इसके radar के बारे में बात कर लेते हैं इसकी रडार के बारे में भी आपको बता दे हैं कि इसके रडार के बारे में भी जदा information available नहीं है इस एक craft में जो ESA डार लगया गया है उसके बारे में भी जानकारी नहीं दी गई है कि इसमें कौन सारर डार लगया गया है लेकिन इसका जो J-10A वेरियंट है उसमें एक KLJ-7 Pulse Doppler Fire Controller डार का इस्तिमाल किया गया है लेकिन जो इसके बाद में J-10B और J-10C वेरियंट आएं है उसमें इसका एक Upgrade वेरियंट KLJ-7A लगाया गया है जो की एक AES radar है इस radar के बारे में ऐसी जानकारी दी गई है कि ये radar 170 km की range की उपर fighter jet की size वाले targets को detect कर सकता है और बड़े targets के लिए इसकी detection range 200 km बताई जा रही है इसके बारे में ऐसा कहा गया है कि इसमें 1000 से ज़्यदा TR modules लगाये गये हैं लेकिन अंदाजा है कि इसमें 1200 के करीब TR modules लगे हुए हैं इसके बारे में ज़्यदा details secret हैं तो इसके बारे में ज़्यदा जानकारी available नहीं है reports के मताबिक J10B variant में AES radar का इस्तिमाल किया गया है तो ऐसा हो सकता है कि जो J10C variant है उसमें भी इसी radar का इस्तिमाल किया गया हो इस radar के बारे में ऐसी जानकारी है कि ये 15 targets को एक टाइम पर track कर सकता है और एक ही टाइम पर 4 targets को engage कर सकता है इसमें 11 modes for an operation हैं जिसमें synthetic aperture radar mode भी है तो चलिए अभी इसके बाकी avionics के बारे में बात कर लेते हैं अभी हम जिन avionics के बारे में बात करने वाले हैं वो एक craft के अंदर नहीं एक craft के बाहर mount किया जाते हैं जाने कि इसके external wing pilots के उपर इन avionics को mount किया जाता है सबसे पहले हम बात कर लेते हैं होंग वंग वन इन्फरेड सर्च और ट्रैक पॉड के बारे में ये चाइना दोरा बनाया गया एक इन्फरेड सर्च और ट्रैक पॉड है जैसे कि externally mount किया जाता है इसके बारे में भी ज़्यादा जानकारी पब्लिक में release नहीं की गई है इसके लावा इस एक क्राफ्ट में एक BMKG300G self-protection jamming pod लगाया गया है इस self-protection jamming pod के बारे में गर हम बात करें तो ये चाइना दोरा बनाया गया एक electronic counter measure pod है जिसकी 1998 में पहली बार दिखाया गया था इस jamming pod के बारे में ऐसा बताया गया है कि इसे खास तोर पर land based airborne और never darts को counter करने के लिए बनाया गया है इसे खास तोर पर pulse doppler darts के लिए बनाया गया है ये pod काफी highly digitized है और इसे बहुत तरह के platform के उपर लगाया जा सकता है इस jamming pod के बारे में भी ज़्यादा जानकरी release नहीं की गयी है इसके साथ ही इस एक क्राफ्ट में एक KZ900 electronic reconnaissance pod लगाया गया है ये भी चाइना दोबर अबनाया गया एक reconnaissance pod है ये एक airborne signal intelligence pod है जिसे की चाइना की military इस्तिमाल करती है इस pod को radar signals को collect करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है ये बहुत तरह की frequency की उपर radar signals को collect कर सकता है हाला कि इसकी exact frequency के बारे में जानकरी classified है लेकिन इसे बहुत तरह के air shows और defense exhibition में दिखाया गया है इसके बाद इसका एक नया variant भी बनाया जा रहा है जो की नया तरह के data bus के साथ compatible होने वाला है इसके साथ ही इसमें एक blue sky navigation attack pod को भी integrate किया जा सकता है blue sky एक combined airborne navigation and targeting pod है इससे Chinese aircraft के लिए बनाया गया है ये all weather night attack capabilities को provide करते हैं इसे American air force के LAN-TIRN system के साथ compare किया जाता है इसके बहुत सारे variants बनाये गये हैं लेकिन इसके बारे में जाया जानकरी पब्लिक में release नहीं की गई है इसके साथ ही इस aircraft के साथ एक fillet forward looking infrared and laser targeting pod को भी लगाया जा सकता है ये एक airborne targeting pod है जो की इस aircraft को all weather night attack capabilities देता है तो चलिए अभी इसके airframe के बारे में बात कर लेते हैं इसके airframe को metal alloys के साथ बनाया गया है और composite materials के साथ बनाया गया है इसे एक craft के aerodynamic layout में एक tail less canard delta wing configuration का इस्तिमाल किया गया है इस configuration से इसे craft को काफी high agility मिल जाती है और ये low speeds के उपर काफी अशा परफॉर्म कर सकता है इसके नए variants में एक diverter less intake का भी इस्तिमाल किया गया है जिससे इसके radar cross section में भी काफी कमी आई है इसमें 11 hard points हैं जिसमें इसे 6 hard points wings के नीचे हैं और 2 hard points intake के नीचे हैं और 3 hard points fuselage के नीचे हैं ये सबी hard points मिलकर 7000 kg के external fuel और ordinance को carry कर सकते हैं इसके अगर cockpit के बारे में अगर बात करें तो इसके cockpit में एक bubble canopy का इस्तिमाल किया गया है इसके cockpit को एक 2 piece bubble canopy के साथ cover किया गया है जो कि इसको 360 degrees की visual coverage प्रवाइड करती है इसके cockpit में 3 liquid crystal LCD displays का इस्तिमाल किया गया है जो कि multi function displays है इसके साथ ही इसमें एक चाइना दोरा develop की गई holographic head of display का भी इस्तिमाल किया गया है और इस aircraft में चाइना दोरा बनाएंगी helmet mounted sides का भी इस्तिमाल किया गया है इनके बारे में चाइना का दावा है कि जो square 27 aircraft के साथ चाइना helmet mounted sides मिली थी उसके मकाबले में Chinese sides ज्यादा superior है इसके weapons के बारे में अगर हम बात करें तो ये अलग लग तरें के weapons को carry कर सकता है इसमें एक GSI 23 main gun लगाई गई है और ये 90 mm unguided rocket pods को भी carry कर सकता है ये अलग लग तरें के bombs को भी carry कर सकता है जिसमें laser guided bombs, glide bombs, satellite guided bombs और unguided bombs शामिल है और ये तीन external fuel drop tanks को भी carry कर सकता है इसकी air to air missile configuration के बारे में अगर हम बात करें तो ये PL8, PL9, PL10, PL11, PL12, PL15 missile को carry कर सकता है और ये PJ9 और YJ9 के air to surface missiles को carry कर सकता है इसकी air to air missile की capability के बारे में अगर हम बात करें तो इसकी beyond visual range capability को काफी hype किया जाता है जो कि हमारे पडोसी मुलक के दौरा किया जाता है इसमें PL15 missile का इस्तिमाल किया जाता है ये एक active radar guided very long range air to air missile है जिसे कि चाइना और पाकिस्तान दुनों दौरा काफी hype किया गया है इस missile के बारे में ऐसा कहा जाता है कि इसकी range 200 km से जादा है और ये मैक 4 की रफतार से उड़ सकती है इसमें dual pulse rocket motor का इस्तिमाल किया गया है और ये एक 4 मीटर लंबी missile है इसके बारे में ऐसा बताया जाता है कि ये missile चाइना के पास पहले से मौझूद PL 12 missile के मुकाबले में ज़्यादा बड़ी है और इसकी range भी ज़्यादा है और इसमें increased anti jamming capability भी है इसके साथ ये एक craft PL 12 missile को भी carry करता है जो कि चाइना दुबरा बनाएं गई AM RAM missile जैसी ही एक missile है इस missile के बारे में चाइना दावा करता है कि इस missile की range 100 km है और इसका वजन 180 kg है ये solid fuel rocket motor के उपर काम करती है ये एक active radar guider beyond visual range 8 wear missile है यही missile चाइना ने पाकिस्तान को भी दी है इसके लावा इस aircraft में PL 10 infrared homing 8 wear missile का भी इस्तिमार के जाता है ये एक short range missile है तो चलिए ये तो हो गई इस aircraft के specifications के बारे में बात तो चलिए भी बात कर लेते हैं कि क्या ये aircraft हमारे लिए एक बड़ा थैट हो सकता है या नहीं अगर हम इस aircraft के specifications के उपर ध्यान रखकर बात करें तो specifications के मामले में तो ये हमारे खिलाफ एक बड़ा competitor हो सकता है लेकिन अगर Chinese equipment के बारे में ध्यान से देखें तो उन में काफी कमिया है जो Chinese aircraft हैं उसके बारे में ऐसा दावा किया जाता है कि ये Russian aircraft से भी inferior है अगर इसके radar के बारे में अगर हम बात करें तो उसके बारे में analyst मानते हैं कि इनके जो radar हैं वो अतने अच्छे नहीं है इन radars की कमियों को पूरा करने के लिए चाइना ने इन में ज़्यादा TR modules का इस्तिमाल किया है और इसके साथ ही जितनी power NTR modules को चाहिए उतनी power J-10 aircraft के engines produce नहीं कर सकते हैं इसके साथ ही जो इसकी A-2 air missiles हैं वो भी काफी hyped हैं लेकिन वो अपनी hype की उपर खरी नहीं उतर पा रही हैं जो उनकी PL-15 missile है उसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि ये असल में एक NTA box missile है जो की बड़े targets को हंट करने के लिए इस्तिमाल की जाएगी ये fighter A-craft के एगेंस्ट इतनी ज़्यादा range की उपर काम नहीं कर पाएगी अगर इसे fighter A-craft के एगेंस्ट आपको इस्तिमाल करना है तो आपके A-craft की radar range भी काफी माइने रखती है और अगर आपके A-craft की radar range ही कम है तो इस missile की अगर range उससे ज़्यादा भी हो तो फिर भी आप इतनी लंबी दूरी की range वाली missile को इतनी दूर तक कम capacity के radar के साथ गाइड नहीं कर सकते हैं तो दोस्तो आज किस वीडियो में इतना है गर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जूर लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग डिस वीडियो जैहिंदवन दे मातरम